उत्तर प्रदेश के हाथरस में सत्संग के दौरान मची भगदड़ में अब तक 121 लोगों की मौत हो चुकी है। साथ ही 28 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। हादसे के बाद से ही नारायण साकार हरि उर्फ भोले बाबा फरार है। पुलिस उसके मैनपुर स्थित आश्रम के बाहर मौजूद है। इस बीच एक और मामले का खुलासा है। बताया जा रहा है कि बाबा के ऊपर यौन शोषण समेत पांच गंभीर आरोप दर्ज है। वह जेल भी जा चुका है। बाहर आने के बाद उसने अपना नाम और पहचान बदल ली थी। भोले बाबा का असली नाम सूरज पाल है। बताया जाता है कि वह एटा जिले की पटियाली तहसील के गांव बहादुरी नगरी के रहने वाले हैं। पढ़ाई के बाद यूपी पुलिस में नौकरी लग गई। यूपी के 12 थानों के अलावा इंटेलिजेंस यूनिट में सूरजपाल की तैनाती रही। नौकरी के दौरान उसके खिलाफ यौन शोषण का मुकदमा दर्ज होने के बाद उसे पुलिस विभाग से बर्खास्त कर दिया गया। जेल से छूटने के बाद उसने अपना नाम नारायण हरि उर्फ साकार विश्व हरि रख लिया और प्रवचन देना शुरू किया। बाबा ने सत्संग करना शुरू कर दिया तो लोग उसे भोले बाबा कहने लगे। सूरजपाल उर्फ भोले बाबा की कोई संतान नहीं है। सत्संग में बाबा की पत्नी भी साथ रहती है। बहादुर नगर में आश्रम स्थापित करने के बाद भोले बाबा की प्रसिद्धि गरीबों और वंचित वर्गों के बीच तेजी से बढ़ी और लाखों लोग अनुयायी बन गए।